Good morning guys, welcome to banking English mania. का आज है 5 October और 5 October के द हिंदू आर्टिकल में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है प्राइज। इसका मतलब होता है जोर लगाना या फोर्स को कहा जाएगा प्राइज, खींचना, निचोड़ना, ये सेंस देगा प्राइज। इसका एक और मीनिंग होता है, वो होता है उपहार या कोई इनाम, ठीक है। P R I Z E भी स्पेलिंग होती है उसकी, ठीक है। और दोनों ही क्या होते हैं, नाउन होते हैं। तो जो जेड ई है ये अमेरिकन इंग्लिश में बोला जाता है और जो यू के है वो होता है पी आर आई एस ई, ठीक है। इसके सिनोनिम क्या क्या है, रेंच, एक्सट्रैक्ट, एक्सटॉर्ट, ये इसके सिनोनिम है। एक्सट्रैक्ट खींचना, रेंच मतलब घुमाना, निचोड़ना, एक्सटॉर्ट मीन्स भी क्या होगा, बलपूर्वक खींचना, ठीक है। तो ये इसके सिनोनिम है। कुछ और सिनोनिम है जैसे रिंग फ्रॉम मतलब निचोड़ कर निकालना, जिम्मी, प्राय, ये भी इसके सिनोनिम होंगे, मतलब बलपूर्वक खींचने को कहा जाएगा जिम्मी, प्राय। वैसे प्राय एक और सेंस देता है, वो होता है तांग झांक करना, मतलब चुपके से देखना, कहीं नज़र गाड़ना, ठीक है, ये होता है प्राय। और दूसरा मीनिंग क्या है इसका, बलपूर्वक खींचना। antonyms क्या होगा इसका, डिसस्टीम, डिसरिस्पेक्ट, मतलब क्या है इसका एक और मीनिंग क्या था, प्राइज वाला, किसी को इनाम दे रहे हो, इनाम किसको दोगे, जिसको सम्मान दोगे। तो स्टीम क्या था, किसी को सम्मान देना, और डिसस्टीम किसी का अनादर करना, डिसरिस्पेक्ट करना, किसी का अनादर करना, ठीक है। तो ये इस हिसाब से है। और अटैच, फासन, ये इसके antonyms है। अटैच मतलब क्या है, यहाँ पे क्या था, खींच कर निकालना, प्राइस, और अटैच फासन जो किसी से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, they had to prise the news out of him, उन्हें जो है उससे न्यूज़ को जबरदस्त बलपूर्वक निकालनी पड़ी। अगला वर्ड है एच। इसका मतलब हो जाएगा नक्काशी करना या उकेरने को कहा जाएगा एच, ड्रॉ को कहा जाएगा एच। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या है जो आपको दिख रहा है, इसमें क्या है, चीज़ों जो यहाँ पे आकृति बनी हुई है ये उकेर कर बनी गई है, ठीक है। तो ये होता है। सिनोनिम क्या होंगे इसके, एनग्रेव, इंस्क्राइब, कार्व, ये इसके सिनोनिम होंगे। कार्व मतलब जब किसी पत्थर पर आ, उसको उकेर कर उस पर डिजाइन बनाया जाता है या कुछ लिखा जाता है, ये होता है इंस्क्राइब। इनग्रेव भी क्या होता है, सेम सेंस देगा, तो ये होगा। एक और वर्ड आता है क्या है, फर्रो। इसका मतलब क्या होता है वैसे, आ, जोतने को कहा जाएगा या फिर आ, सांचा को कहा जाएगा, कोई सांचा बनता है जिससे, ठीक है। और इसका दूसरा मीनिंग क्या है, कोई नक्काशी करना, कोई चित्र बनाना, ठीक है, उकेर कर बनाना, ठीक है। तो ये होगा। इम्प्रिंट होगा, इस टाइप के ये सेंस देगा। स्टैम्प, इंसाइज होता है, ठीक है, तो ये भी होता है। स्कल्प होता है, मतलब जो पुरानी मूर्तियाँ होती हैं बनाई हुई किसी पत्थर पर, ये होता है स्कल्प, ठीक है, तो ये होगा। antonyms क्या होगा इसका? हाइड, बिल्ड, कंफ्यूज, नेगलेक्ट, ये इसके antonyms होंगे। इसके जो है, जब मैं antonyms ढूंढ रहा था, ये दोनों ही वर्ड प्राइस और एच थोड़ा डिफिकल्ट थे इसके antonyms निकालना। अब इसका antonyms आपको समझ नहीं आ रहा होगा, हाइड है। एच क्या होता है, जब एच करते हैं हम, हाँ, उकेरते हैं, मतलब उसको हाईलाइट करते हैं, ठीक है, उसको सामने लेके आते हैं, तो ये होता है एच। अब antonyms क्या होगा इसका, जब आप उसको हाइड करोगे, ब्लॉक करोगे, छिपाओगे, ठीक है, हाँ, कंफ्यूज करोगे, मतलब हाँ, जब उकेरते हैं तो उससे क्या होता है, साफ होता है, और कंफ्यूज मतलब अस्पष्ट होता है, तो जो अस्पष्ट वाली हैं, नेगलेक्ट वाली हैं, ये इसके antonyms होंगे, ठीक है, तो ये होगा। बिल्ड इसलिए है क्योंकि क्या था, आ, इसमें नक्काशी करके वो का वो होता है, किसी को उखाड़ कर फिर इस हिसाब से बनाया जाता है, और बिल्ड में क्या होता है, उसको बनाया जाता है, कंस्ट्रक्शन किया जाता है, तो इस हिसाब से आपको समझना होगा। एग्जाम्पल क्या होगा इसका, a laser is used to etch a pattern in the smooth surface of the disc. जो स्मूथ सरफेस है डिस्क की, उस पर जो पैटर्न है वो लेजर के द्वारा आ, बनाया जाता है, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है चिक, इसका मतलब हो जाएगा टिप टॉप या स्टाइलिश या फैशनेबल, ये होता है, या कोई जो चीज़ ट्रेंडी में है उसे कहा जाएगा चिक, ठीक है। synonym क्या क्या होंगे इसके, एलिगेंट जो सुंदर है, स्मार्ट को कहा जाएगा, मॉडर्न, एक्सक्लूसिव, ये इसके synonym होंगे। रैकिसनेस एक अच्छा वर्ड है, इसका मतलब है क्या होगा, जो काफ़ी स्मार्ट होता है, स्टाइलिश होता है, बांका बोला जाता है जिससे, वो होता है रैकिस। वॉगिस होगा जो काफ़ी फैशनेबल है, वो होता है, जैसे वॉग सुना होगा, वॉग मतलब जो काफ़ी फैशनेबल है, तो वॉगिस फैशनेबल, ठीक है। मॉडिस होगा, ये भी इसका एक synonym होगा। antonyms क्या होगा इसका, जो ओल्ड फैशन है, सेबी है, गंदा है, आउटमोडेड है, ठीक है, इन एलिगेंट है, एलिगेंट जो सुंदर है, इन एलिगेंट जो बदसूरत है, ठीक है, तो ये होगा। एग्जाम्पल क्या होगा इसका, she looks so chic in that black dress, वो जो है उस ब्लैक ड्रेस में काफ़ी स्टाइलिश दिखती है, ठीक है, तो ये होगा। तो गाइस अगला वर्ड है कोएसेंट, इसका मतलब हो जाएगा जो स्थिर है, शांत है, इनएक्टिव है, निष्क्रिय पड़ा हुआ है, उसे कहा जाएगा कोएसेंट। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, जो ये लॉयन है ये कैसे आराम से पड़ा हुआ है, स्थिर है, इनएक्टिव है, ठीक है। synonym क्या होंगे इसके, इनर्ट, लेटेंट, अनरफल्ड। स्थिर को कहा जाता है अनरफल्ड। लेटेंट मीन्स भी क्या होगा, जो स्थिर है आ, या फिर निष्क्रिय है। इनर्ट मीन्स भी क्या होगा, निष्क्रिय, जैसे इनर्ट गैसेस होती हैं, निष्क्रिय गैसेस, ठीक है, तो ये होगा। डोरमेंट होगा, डोरमेंट मीन्स भी क्या होगा, निष्क्रिय। प्लेसीड, और क्या होगा? सरीन होगा जो शांत है, ट्रैंक्विल, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। इसका मतलब क्या होगा? शांत। antonyms क्या होगा इसका? जो एक्टिव है, डिलीजेंट है, अजाइल है, निम्बल है, जो काफ़ी ज़्यादा उत्साही होता है, ठीक है, तो ये होगा। एग्जाम्पल क्या होगा इसका? Meditation contributes to a quiescent mind and spirit. Meditation mind और आत्मा को शांत करने में योगदान प्रदान करता है, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है कैंडर। इसका मतलब क्या हो जाएगा? निष्कपटता या फ्रैंकनेस को कहा जाएगा कैंडर, जो स्पष्टवादी है या साफ है, जो कुछ है सामने है। जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं, इनकी छवि कैसे रही है? निष्कपटता वाली, बिल्कुल कैंडर रही है, फ्रैंकनेस रही है, ठीक है, काफ़ी स्पष्टवादी थे, तो ये होता है। synonym क्या होंगे इसके? डायरेक्टनेस, फेयरनेस, कैंडिडनेस, ये इसके synonym होंगे। कैंडिडनेस मतलब जो स्पष्टवादी है, ठीक है। ये जो निष्कपटता है इसके लिए एक और वर्ड आता है क्या? इंजेनुअस। इंजेनुअस एक एडजेक्टिव है और इंजेनुअसनेस क्या होगा इसका? नाउन फॉर्म होगा, ठीक है। तो ये होता है जो स्पष्टवादी है या फिर सीधा साधा है, तो ये होता है इंजेनुअसनेस। antonyms क्या होगा इसका? डिसऑनेस्टी, अनफेयरनेस, इनसिंसियरिटी, ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, she has done her task with complete candour. उसने जो है अपना जो टास्क है वो पूरे निष्कपटता से किया, तो ये होगा। अगला वर्ड है एक्सट्रिकेट। इसका मतलब हो जाएगा सुलझाना या get out of a situation, मतलब कि कहीं डिफ़िकल्ट सिचुएशन है उससे बचना या फिर अपने आप को कहीं से रिलीज करना, अपने आप को स्वतंत्र करना, रेस्क्यू करना, ये होता है एक्सट्रिकेट। synonym क्या होंगे इसके? डिटैच, अनटेंगल, रेस्क्यू, ये इसके synonym होंगे। अनटेंगल मतलब सुलझाना, आ, आ, कहीं पे टेंगल मीन्स क्या होगा? उलझना, और अनटेंगल जो सुलझ जाता है, आ, स्पष्ट हो जाए, ये होता है। एक idiom आती है गेट ऑफ द हुक. इसका मतलब क्या होगा? जब आप किसी कठिन परिस्थिति से बचते हो, ठीक है, तो ये होता है गेट ऑफ द हुक. एक और idiom आती है रिगल आउट ऑफ। इसका मतलब ही क्या होगा? आप किसी कठिन परिस्थिति से बाहर निकलना, ठीक है, तो ये होगा। अमेंड होगा, सेपरेशन होगा, इस टाइप का भी ये सेंस देगा। antonyms क्या होगा इसका? अटैच होना, किसी से कनेक्ट होना, एंटेंगल होना, किसी में फंसे रहना, इन्वॉल्व होना, ठीक है, तो ये होगा। सेपरेशन होता है इसका synonym एक्सट्रिकेट का, इसलिए यहाँ पे अटैच और कनेक्ट इसका antonyms आए, ठीक है, तो ये होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, Arun was trying to extricate himself from official duties. जो अरुण है वो कोशिश कर रहा था अपने आप को ऑफिशियल ड्यूटीज से बाहर करने की, ठीक है, तो ये होगा।
तो गाइस अगला वर्ड है सेप्रोन। इसका मतलब होता है संरक्षण करना या प्रोटेक्टर को कहा जाएगा सेप्रोन, जो किसी की रक्षा करे, जैसे इमेज में दिख रहा होगा। यहाँ पे ये हॉकी टीम है, इनको जो है ये क्या कर रहा है, संरक्षण करने की कोशिश कर रहा है, उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, उनको मोटिवेट कर रहा है। ये होता है सेप्रोन। synonym क्या होंगे इसके? डिफेंडर, गार्जियन, शील्डर, ये इसके synonym होंगे। एक और वर्ड होता है अच्छा स्कॉट, इसका मतलब क्या होगा? जो संरक्षण करे, ठीक है, तो ये होगा। antonyms क्या होगा इसका? अबेंडन, किसी को असाय छोड़ना या ऐसे ही छोड़ देना। अटैक, किसी पर आक्रमण करना, डिच करना, ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, we were chaperoned by our aunt, हमारी जो देखभाल है वो हमारी आंटी के द्वारा की गई, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है एप्रिसिएबली, इसका मतलब क्या होगा? काफ़ी या इनफ को कहा जाएगा। एप्रिसिएबली जो पर्याप्त मात्रा में है। इसका दूसरा मीनिंग आप जानते हो क्या होता है, आ, किसी की प्रशंसा करना, एप्रिसिएट करना, ठीक है, तो ये होगा। और इसका दूसरा मीनिंग क्या है? एप्रिसिएबली, काफ़ी, इनफ, पर्याप्त मात्रा में, कंसिडरेबली, सिग्निफिकेंटली, सब्सटेंशियली, ये इसके synonym होंगे। सब्सटेंशियली मीन्स भी क्या होगा? पर्याप्त मात्रा। मीजरेबली होगा, इविडेंटली जो स्पष्ट रूप से है, तो इस टाइप के सेंस देगा एप्रिसिएबली। antonyms क्या होगा इसका? नेग्लिजिबली, जो बहुत ही कम है, ठीक है, स्लाइटली बहुत ही कम को कहा जाएगा। अनएप्रिसिएबली, लिटिल, थोड़े को कहा जाएगा, तो ये इसके antonyms होंगे। एग्जाम्पल क्या होगा इसका? The risk of infection is appreciably higher among children, जो इन्फेक्शन है उसका जो रिस्क है वो बच्चों में बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, तो ये होगा। अगला वर्ड है नेव, इसका मतलब क्या होगा? दुष्ट या फ्रॉड को कहा जाएगा नेव, जिसके अंदर कोई मौलिक गुण नहीं है वो होता है। synonym क्या होंगे इसके? मिसक्रिएंट, रोग, स्कैम्प, ये इसके synonym है। मिसक्रिएंट मतलब जो दुष्ट है, कुकर्मी है, उसे कहा जाएगा। रोग, स्कैम्प, गुंडा या बदमाश को कहा जाएगा, ठीक है, तो ये होगा। वारलेट होगा, ये भी क्या है, बदमाश को कहा जाता है। स्विंडलर जो धोखेबाज है, ये होगा। antonyms क्या होंगे इसके? हीरो, एंजल, प्रोटागोनिस्ट, ये इसके antonyms होंगे। हीरो मतलब प्रोटागोनिस्ट मीन्स क्या होगा? हीरो को कहा जाएगा, नायक है जो किसी का। और एंटागोनिस्ट ये इसका synonym हो जाएगा, नेव का synonym होगा, मतलब जो आ, गुंडा है उसे कहा जाएगा एंटागोनिस्ट, और प्रोटागोनिस्ट जो हीरो होता है, नायक होता है किसी का, तो ये होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, he is known as a notorious knave of this area, वह इस एरिया के कुख्यात दुष्ट या बदमाश या गुंडे के रूप में जाना जाता है, ठीक है, तो ये होगा। तो गाइस आज की पहली ईडियम है as high as a kite. इसका मतलब हो जाएगा इंटॉक्सिकेटेड विद ड्रग्स और अल्कोहल, मतलब जिसने नशा किया होता है, जो नशे में धुत होगा, उससे कहा जाएगा as high as a kite. जैसे एग्जांपल है I tried to talk to her after the party but she was as high as a kite. Party के बाद मैं उससे बात करने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा इंटॉक्सिकेटेड थी, मतलब बहुत ही ज़्यादा क्या थी, नशे में धुत थी। तो ये होगा। अगली ईडियम है ऑल शार्प्ड अप। इसका मतलब हो जाएगा वेरी नाइसली ड्रेस्ड, मतलब जिसने बहुत ही अच्छे ढंग से पहना होता है, कपड़े पहने होते हैं, जैसे शादियों में होता है, वेडिंग पूस में होता है, या आप इंटरव्यू में जाते हो उस टाइम पे क्या है, बहुत ही अच्छे ढंग से कपड़े पहने होते हैं, उसे कहा जाएगा ऑल शार्प्ड अप। जैसे एग्जांपल है the guys in the wedding party are all sharpened up for the ceremony. जो गाइज थे वेडिंग पार्टी के लिए में वो सब के सब क्या थे, वेल ड्रेस्ड थे सेरेमनी के टाइम पर, ठीक है, तो ये होगा सेरेमनी के लिए। अगला वर्ड है, अगली जो फ्रेज है वो है रोप इन। इसका मतलब हो जाएगा persuade somebody to join in an activity और हेल्प टू do something, मतलब किसी को राज़ी कर देना किसी कार्य के लिए या किसी की हेल्प के लिए, या कोई एक्टिविटी है जो करनी है उसके लिए किसी को मना लेना कि आप करोगे, उसे कहा जाएगा रोप इन। जैसे एग्जांपल है boss roped him in for another two years of service. जो बॉस था उसने उससे अगले दो साल के लिए काम करने के लिए मना लिया, ठीक है, तो ये होगा। अगली फ्रेज है किक अराउंड। इसका मतलब होता है ट्रीट बैडली, किसी को बुरे तरीके से व्यवहार करने का कहा जाएगा किक अराउंड। जैसे एग्जांपल है they can not kick me around, वो जो है मुझसे ऐसा ट्रीट नहीं कर सकते या मुझसे इतना बेकार बिहेव नहीं कर सकते, ठीक है, तो ये होगा। अब बढ़ते हैं आगे। तो गाइस आज का जो रूट वर्ड है वो है फोबिया। इसका मतलब हो जाएगा फियर, डर को कहा जाएगा फोबिया। अब देखते हैं इससे रिलेटेड वर्ड, जैसे एक्रोफोबिया। इसका मतलब होता है फियर ऑफ हाइट, ठीक है, एक्रो मीन्स क्या होगा, वैसे हाइट को कहा जाता है, ठीक है, तो ध्यान देना। हिप्सोफोबिया, हिप्सो मीन्स भी क्या होगा, हाइट होगा, तो दोनों ही ध्यान देना। एक्रोफोबिया और हिप्सोफोबिया दोनों का ही मतलब मतलब क्या होता है, फियर ऑफ हाइट, जिसको ऊंचाई से डर लगता है। वैसे ही एस्रोफोबिया, इसका मतलब क्या हो जाएगा, एसर मीन्स क्या होगा, खट्टे को कहा जाएगा, सावर को कहा जाएगा, तो फियर ऑफ सावर मतलब जिसको खट्टे से डर लगता है या जिसको अच्छा नहीं लगता खट्टा, उसे कहा जाएगा एस्रोफोबिया। वैसे ही एल्गोफोबिया, इसका मतलब हो जाएगा फियर ऑफ पेन, जिसको दर्द से बहुत ज़्यादा डर लगता है।
थोड़ा सा भी सह नहीं सकता, पहले उसकी हालत ख़राब हो जाएगी, उसे कहा जाएगा एल्गोफोबिया। वह अगला वर्ड है एनिमोफोबिया। इसका मतलब क्या हो जाएगा? Fear of wind. Anemo means क्या होगा? विंड को कहा जाएगा। तो जिसको हवा से डर लगता है उसे कहा जाएगा एनिमोफोबिया। तो ये हो जाएंगे आज के रूट वर्ड। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।